ओके, सो आज हम लोग सीखेंगे जो हमारा financial calculator है, which is GARP approved calculator, and also students they use it for CFA exams, actuaries, SOA board exams. तो आज हम लोग देखेंगे वो calculator का basic functions. आइए। सो, ये बहुत सिंपल calculator है एंड बहुत ही एफिशिएंट calculator है। तो सबसे पहले हम लोग पार्ट वन वीडियो में देखेंगे जो basic functions हमारे पास में जो है, ये हमारा नंबर कीपैड है, ठीक है। सो बेसिकली फॉर एग्जांपल पहले मैं आपको प्लस माइनस इंटू डिवाइड दिखाता हूँ। सो टू माइनस फाइव, ये अपने नॉर्मल जैसे करते हैं। This is basically clearing your work. ये जो सी स्लैश सी वाला बटन है, this is clear your work. So for example twelve plus five seventeen, clear. Twelve into five sixty, clear. Twelve divided by six two. तो ये बेसिक प्लस माइनस वाला हमारा फंक्शन हो गया, डिवाइड मल्टीप्लाई माइनस प्लस, ठीक है। इसके बाद में हम लोग देखेंगे कि पावर वाला फंक्शन कैसे यूज़ करना है। फॉर एग्जांपल अगर मेरे को चाहिए फोर का स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर वाला बटन प्रेस करूंगा। फिर मेरे को चाहिए सिक्सटीन का स्क्वायर, तो दोबारा से इसको प्रेस करूंगा। मतलब क्या होता है ना, इसमें जो भी आपके स्क्रीन पे है वो स्क्वायर हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल फाइव है, अगर मैं स्क्वायर वाला बटन प्रेस करता हूँ तो वो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे मान लो अगर मेरे को वन बाई फाइव निकालना है तो मैं क्या करूँगा, फाइव और फिर ये one by five, one by x वाला बटन दबाऊंगा, तो उससे मेरा क्या आ जाएगा, वन बाई फाइव का आंसर आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मेरे को चाहिए वन बाई टेन का आंसर, सो आप करो टेन और फिर ये वन बाई वाला बटन प्रेस कर दो। सो दिस मीन्स what, जो भी आपके स्क्रीन में है वो वन बाई हो जाएगा। सो फॉर एग्जाम्पल, uh, मेरे को चाहिए वन बाई फिफ्टी का आंसर, सो मैं प्रेस करूंगा fifty and then this one by button, तो ये हो गया, ठीक है। उसके बाद में फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को चाहिए एट का क्यूब, तो क्यूब तो यहाँ पर नहीं दिख रहा है, y to the power x वाला हम लोग यूज करेंगे, ठीक है। So for example eight this three equal to eight का क्यूब इज फाइव वन ट्वेल्व, पाँच सौ बारह, ठीक है। नेक्स्ट फॉर एग्जाम्पल अगर हमको चाहिए सेवन का क्यूब, तो seven this three, okay. For example मेरे को चाहिए सेवन टू द पावर फाइव, तो सेवन दिस फाइव इक्वल टू, ठीक है ना, बहुत सिंपल था ये। फॉर एग्जाम्पल अब एक कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन देखेंगे। सो फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को निकालना है seven to the power one by five, ठीक है ना, सो मैं क्या करूंगा, seven to the power five one by, अब जब मैं इक्वल टू प्रेस करूंगा तो मेरा उसी का आंसर आएगा। तो this is seven to the power one by five. एक और देखेंगे। सो फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को निकालना है One twenty five to the power one by three निकालना है, ठीक है। तो मैंने प्रेस किया वन ट्वेंटी फाइव, फिर ये वाला बटन प्रेस किया, फिर थ्री दबाया, वन बाई किया तो ये क्या हो गया, वन बाई किया तो क्या हो गया, वन बाई थ्री हो गया, and now equal to, so this is five. So ये बेसिक चीज़ था। उसके बाद में जैसे एक और मैं आपको दिखा देता हूँ, फॉर एग्जांपल आपको हंड्रेड का लॉग निकालना है, L N means what, log का बेस में ई, एल एन का मतलब क्या होता है, लॉग का बेस में ई। सो हंड्रेड आप एल एन प्रेस करोगे तो आपको लॉग का आंसर मिल जाएगा। जैसे for example one L N is what, zero, log one is zero, तो देखो जीरो आ गया। फॉर एग्जाम्पल फोर्टी फाइव का लॉग निकालना है तो ये आ गया, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा, और एक मैं स्क्वायर रूट का फंक्शन दिखाना भूल गया। तो जैसे मान लो अगर मेरे को निकालना है एट्टी वन का स्क्वायर रूट तो नाइन आएगा, मेरे को निकालना है वन ट्वेंटी वन का स्क्वायर रूट तो ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली बहुत ही सिंपल बेसिक calculator है। So this is basically clearing your work equal to, ठीक है। सो बहुत सिंपल था। So this was part one video. Thank you.